हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करेंगे Class 6 to 8 का वर्कशीट। बच्चों, यह क्लास सिक्स के लिए, सेवेंथ के लिए और एट के लिए, तीनों क्लास के लिए एक वर्कशीट है। Worksheet नंबर 72 वर्कशीट है 26 Sept 2020 का और आज का हमारा टॉपिक है मशीनी युग। आज हम जानेंगे मशीनी युग के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वर्कशीट नंबर 72। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि उन्हें भी हमारी वीडियो से वर्कशीट को सॉल्व करने में हेल्प मिल सके। तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं वर्कशीट नंबर 72। वर्कशीट है किसका, मैंने आपको पहले ही बता दिया। ये Worksheet class 6 के लिए, क्लास सेवन के लिए और क्लास एट के लिए, यानी तीनों क्लासेस के लिए है यह एक वर्कशीट। यहाँ आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ आपको आपके कक्षा अध्यापक यानी कि क्लास टीचर का नाम लिखना है। आज हम जानेंगे मशीनी युग के बारे में। बच्चों, इस इमेज को ध्यान से देखिए। इस इमेज में आपको क्या नज़र आ रहा है? इस इमेज में लोग अपने हाथों से काम कर रहे हैं। यहाँ देखिए, यह क्या किया जा रहा है, यहाँ पर टोकरी बनाई जा रही है। उसके बाद दूसरे इमेज को देखिए, यह दूसरा इमेज जो है वह चारा काटने की मशीन है। तीसरा इमेज हमारा चापाकल है। चौथा इमेज कुम्हार द्वारा बनाए गए बर्तन हैं। पांचवा इमेज देखिए, यह है सिलबट्टा जिस पर पहले मसाले या चटनी कुछ भी पीसा जाता था। और छठा इमेज हमारा है, यहाँ देखिए सूत इस तरीके से काटा जाता था और सूत को काट करके धागे तैयार किए जाते थे। उसके बाद जस्ट उसके बगल में एक दूसरा इमेज भी दिया हुआ है। इस इमेज को भी ध्यान से देखिए। जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है मशीनी युग, तो आजकल का टाइम कैसा है, मशीनी युग का टाइम है। आज सभी लोग हाथों से काम करना छोड़ करके किससे काम करते हैं, मशीनों से काम करते हैं। अब यहाँ देखिए, यह है मिक्सी ग्राइंडर। यहाँ हमने देखा था पांचवें इमेज में, इस इमेज में क्या किया जा रहा है, सिलबट्टे पे पीसा जा रहा है। लेकिन अब लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, तो मिक्सचर ग्राइंडर का यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को पीसने के लिए। उसके बाद इसमें दूसरा जो इमेज है वह एक मशीन है जिसके द्वारा क्या किया जाता है, प्लगिंग की जाती है खेतों में। तीसरा इमेज किस चीज़ का है, तो तीसरा इमेज है अवन का। लोगों को खाना गर्म करना होता है तो लोग किस में कर, कर लेते हैं, अवन में कर लेते हैं। उसके बाद आज हम सब कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं। छोटे से छोटे और बड़े से बड़े काम के लिए हम कंप्यूटर का प्रयोग कर लेते हैं। स्विंग मशीन का काम कपड़ों को सिलने के लिए किया जाता है। और ये छठा इमेज जो है वह बताया गया है, मशीनों को दिखाया गया है कि इस तरह से हम मशीनों का प्रयोग कर रहे हैं।
तो आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं। हम अपनी कई वर्षों की यात्रा में धीरे धीरे ऐसे मशीनी युग में कदम रख चुके हैं, जहां लगभग हर जगह हर कार्य में मशीन का प्रयोग होता है। नीचे दो चित्र दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से देखकर इनके नामों या इनसे जुड़े शब्दों को नीचे दी गई आकृतियों में लिखिए। यहाँ देखिए बच्चों, हमने अभी अभी जाना है किसके बारे में, जो ये आकृतियाँ दी हुई हैं इसके बारे में कि पहले लोग हाथों के द्वारा बहुत सारे काम करते थे, इनमें उनका शारीरिक मेहनत ज़्यादा होता था। और दूसरा जो इमेज दिया हुआ है यह सारा क्या है, मशीन। आज का जो समय है वह मशीनी युग है। लोग हाथों से काम करने के बजाय मशीनों से काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि हाथों से काम करने के बजाय मशीनों से काम जल्दी हो जाता है, इसीलिए लोग हाथों के बजाय मशीनों का प्रयोग करते हैं। हमें क्या करना है, ये बॉक्सेस दिए हुए हैं, इन बॉक्सेस में जो आकृति इसमें दी हुई है फर्स्ट इमेज में उसके नामों को लिखना है और उससे जुड़े हुए शब्दों को लिखना है। दूसरे इमेज में भी हमें क्या करना है, इनके नामों को और इनसे जुड़े हुए शब्दों को लिखना है। तो चलिए लिखते हैं। यहाँ देखिए, यह हमारी पहली आकृति है। पहली आकृति में क्या-क्या दिया हुआ है। पहला इमेज जो है वह उसमें क्या किया जा रहा है, तो हाथों से टोकरी बनाई जा रही है। तो ये हो जाएगा हमारा पहला हाथ से टोकरी बनाना। दूसरा इमेज यहाँ देखिए, दूसरा इमेज आप लोगों ने गांव में देखा होगा कि इससे क्या किया जाता है, जानवरों का चारा काटा जाता है, यानी जो जानवरों का चारा होता है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड किए जाते हैं। तो दूसरा हमारा चारा कतरन है, या कह सकते हैं चारा कतरने वाली मशीन। तीसरा, गांव में आप जनरली देखे होंगे कि लोग पानी के लिए किसका प्रयोग करते हैं, हैंड पंप का। हर घर में आपको हैंड पंप मिलेगा, हैंड पंप का ही पानी वो लोग पीते हैं। तो तीसरा इमेज हमारा हैंड पंप का है। चौथा इमेज कुम्हार के द्वारा क्या बनाया जा रहा है, मिट्टी के बर्तन। उसके बाद हमारा पांचवा इमेज सिलबट्टे का है। आज लोग सिलबट्टे की जगह किसका यूज़ करते हैं, आज लोग सिलबट्टे की जगह मिक्सी ग्राइंडर का यूज़ करते हैं, क्योंकि उससे जल्दी पिस जाता है और हमें मेहनत भी नहीं करना पड़ता। सिलबट्टे पे हमें मेहनत करना पड़ता है। तो हमारा पांचवा इमेज जो है वह सिलबट्टे का है। छठे इमेज को ध्यान से देखिए, यहाँ क्या किया जा रहा है, धागा को काटा जा रहा है। तो यहाँ कपड़ा या धागा कतरना। तो हमने पहले इमेज में देखा कि पहले इमेज जो है वह मशीनी युग से पहले का इमेज है, लोग हाथों के द्वारा अपना काम कर रहे हैं।
अब चलिए दूसरे इमेज को देखते हैं। दूसरे इमेज को ध्यान से देखिए। मिक्सी ग्राइंडर का क्या काम होता है? इसमें पीसा जाता है, मसाला पीसा जाता है या कुछ भी जो घर में हमारी मम्मी पीसती हैं, खाना बनाती हैं, तो वह सारे काम मिक्सी ग्राइंडर में किया जाता है। तो ये हो गया हमारा मिक्सचर ग्राइंडर। उसके बाद दूसरा क्या है? खेत को जोतने वाली मशीन, यानी यह है हमारा प्लगिंग मशीन। इसे हम कहते हैं रोटावेटर। याद रखिएगा, खेत जोतने की मशीन का नाम क्या है? रोटावेटर। तीसरा जो इमेज है वह है अवन का, माइक्रोवेव। इसमें हम क्या करते हैं? खाना को गर्म करते हैं। अगर हमें अपने ब्रेड को रोस्ट करना है तो भी हम माइक्रोवेव का यूज़ करते हैं। खाना गर्म करना है तो भी माइक्रोवेव का यूज़ करते हैं। तो हमारा तीसरा इमेज माइक्रोवेव का है। चौथा सबसे महत्वपूर्ण है आज लोगों के लिए कंप्यूटर, क्योंकि आज सारे काम किस पे हो रहे हैं? कंप्यूटर पे। तो चौथा इमेज हमारा कंप्यूटर है। कंप्यूटर आज लोगों के काम को बहुत ही आसान बना दिया है। पांचवा इमेज है स्विंग मशीन का, यानी सिलाई मशीन, जिसके द्वारा हम कपड़े सिलते हैं। और छठा इमेज हमारा आधुनिक मशीनों का है। आज के समय में लोगों ने आधुनिक मशीनों का प्रयोग करके अपने काम को आसान बना लिया है। तो ये हो गया हमारा छठा इमेज। अब चलिए आगे देखते हैं। तो हमने जाना किसके बारे में? मशीनी युग से पहले लोग किस प्रकार अपना काम करते थे, और मशीनी युग का जब आरंभ हुआ तो लोगों ने अपना काम मशीनों से करना आरंभ कर दिया। मशीनी युग से पूर्व क्या था? काम को करना कठिन था, इसमें शारीरिक मेहनत बहुत लगता था। लेकिन जब मशीनी युग आया तो काम क्या हो गया? आसान। अब लोगों को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मशीन से वह काम को जल्दी ही कर लेते हैं। मशीनी युग से पहले लोगों को काम करने में अधिक समय लगता था, समय अत्यधिक लगता था और काम भी बहुत ही कम कर पाते थे। लेकिन जब मशीनी युग का शुरुआत हुआ तो इस समय पे इनको समय भी कम लगता है और काम भी ज़्यादा हो जाता है। अब देखिए बच्चों, मशीनी युग के आने से लोगों को बहुत फ़ायदा भी हुआ तो लोगों को बहुत नुकसान भी हुआ। जब मशीन युग नहीं था तब लोग हाथों के द्वारा काम किया करते थे, इससे उनका शारीरिक परिश्रम होता रहता था। लेकिन अब मशीनी युग के आने से क्या हो गया है, लोग आलसी और सुस्त हो गए हैं, जिस वजह से उन्हें बैठे-बैठे कई सारी बीमारियां हो रही हैं।
तो मशीनी युग एक तरफ फ़ायदेमंद है तो दूसरी तरफ मनुष्यों के लिए नुकसान भी है। मशीनी युग के आने से बहुत सारे लोग बेरोजगार भी हो गए, क्योंकि जो काम पहले दस लोग किया करते थे वह काम आज सिर्फ एक मशीन से ही हो जाता है। अब आगे देखिए, अब आप इन शब्दों और चित्रों से जुड़े कुछ वाक्य बनाकर लिखिए। अब हमें क्या करना है, जो हमने शब्द पढ़े हैं और जो चित्र यहाँ पर दिया हुआ है उससे संबंधित वाक्य बना करके लिखना है। यहाँ है मशीनी युग से पहले का समय कैसा था और मशीनी युग के बाद का समय कैसा था। तो बच्चों, मशीनी युग के पहले का समय जो था वह काफ़ी कठिन था। कठिन कहने का अर्थ यहाँ पे है बच्चों, मशीनी युग से पहले लोगों को शारीरिक वर्क ज़्यादा करना पड़ता था और जब मशीनी युग आ गया तो लोगों के शारीरिक वर्क कम करना पड़ता है और इसमें समय भी जो है वह कम लगता है। बहुत ही कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम कर लिया जाता है। लेकिन मशीनी युग से पहले समय भी ज़्यादा लगता था और लोग ज़्यादा से ज़्यादा काम भी नहीं कर पाते थे, क्योंकि वह थोड़े से ही काम को करने के बाद थक जाया करते थे। तो यही अंतर है किसमें, मशीनी युग के पहले का समय और मशीनी युग के बाद के समय में। चलिए अब हम इन शब्दों और चित्रों से जुड़े हुए कुछ वाक्य देख लेते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, मशीनी युग से पहले का समय। मशीनी युग से पहले का समय, आधुनिक युग से पहले लोग सारा काम शारीरिक बल से करते थे। जैसे कि हमने अभी देखा, हैंड पंप से पानी निकालना, हाथ से टोकरी बनाना और हाथ से धागे काटना। तो यह सब क्या था? यह सब शारीरिक बल के द्वारा किया गया कार्य था। इसमें समय और मेहनत ज़्यादा लगती थी और काम भी कम हो पाता था। अब चलिए मशीनी युग के बारे में भी कुछ वाक्य देख लेते हैं। चलिए अब चलिए मशीनी युग से संबंधित कुछ वाक्य देख लेते हैं। मशीनी युग जो क्या किया, काम को आसान बना दिया और समय की बचत भी हो जाती है और काम भी ज़्यादा हो जाता है। अब यहाँ देखिए, मशीनी युग में सारा काम मशीनों द्वारा किया जाता है। इसमें जैसे सिलाई मशीन कपड़े सिलने के लिए, मिक्सी ग्राइंडर मसाला पीसने के लिए, इसमें समय और मेहनत कम लगती है और काम भी आसान हो जाता है। क्या क्या कम लगता है बच्चों? समय, बहुत समय बचता है मशीन से काम करने पर और मेहनत भी कम लगती है। तो मशीनी युग में जहाँ हम लोगों को सहूलियत हुई, वहाँ बहुत सारी समस्याएँ भी हुई जो हमारे स्वास्थ्य से संबंधित है।
तो बच्चों, आज का ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। वर्कशीट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी हमारी वीडियो से वर्कशीट नंबर 72 को सॉल्व करने में हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।